Hey there, press the bell icon and never miss a video on cyber security and technology. में और एक ऐसी vulnerability के बार में बात करने वाले हैं, जो one of the most popular थी अपने time में जब वो introduced हुई थी, जब discover हुई थी, आपने Heartbleed का नाम सुना होगा, आपने और बहुत सारे Microsoft के exploits के बार में सुना होगा, जो vulnerabilities को exploit करते हैं, like SMB, Eternal Blue के बार में सुना होगा आपने, और zero logon, यह सब बहुत सारे Microsoft के निकले हैं, लेकिन एक time पे 2014 के time पे एक ऐसा bug था software में, जिसका नाम था Shellshock, यह Shellshock उतना ही famous था, अगर उससे जादा नहीं तो, जितना Heartbleed था, और उस time पे बहुत सारे ऐसे bugs निकल रहे थे, बहुत बड़े बड़े, तो यह Shellshock जो है, यह बहुत popular हुआ आपने नाम भी सुना होगा, लेकिन इसके जो technicality है, वो डूढ़ने में मुझे कपी मेनत लगी है, तो मुझे यह लगता है कि शायद आपको भी लगी होगी, या शायद आप पूरा समझ नहीं पाए होंगे इसको, क्योंकि इसमें जो मसाला है न, वो पूरा bash related है, पूरी Un क्या, यहाँ पर मैंने बहुत सरे resources निकाल के रखे हुए हैं, जहांसे मैंने research की थी, काफी मुझे मदद मिली है, वो मैं आपको बता दूँगा, description में link भी दे दूँगा, जहांसे आप पढ़ सकते हो, अगर आप पढ़ना चाहो तो, सबसे पहले यह OWASP के presentation है, TUDOR, 21 का issue है, और आपको किसी भी remote system में shell access दे देता है, बहुत ए critical issue है bash software में, bash shell से related है, जो GNU bash की बात कर रहा हूं है, उस से related है, जो पुराना वाला bond shell था, या जो thompson shell था, वो नहीं था, जो rewrite किया गया था GNU project के बाद में bash की बात कर रहा हूं है, तो bash के version 4.3 के पहले के जो भ bash में क्या problem हुई, और background क्या है bash का, क्यों ये issue आया, क्या source code में कुछ issue था, इसमें कि ये shell shock introduced हुआ है, तो उसके लिए बहुत सार background है, जो मैं clear करने वाला हूँ, तो इसमें क्या लिखा हुआ है, Wikipedia में official definition पढ़ सकते हो, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है, vulnerability relies in the fact that bash incorrectly executes trailing commands when it imports a function definition stored into an environment variable, यह पूरा चीज में बताने वालों ठीक है, यह formal definition है, अब हम आते है practical पेस के, मलब पहले मैं आपको दिखाता हूँ, यह bash मेरे पास, यह terminal है, यह terminal है, जिससे मैं bash shell को access कर पा रहा हूँ, यह जो interface है, यह आपका terminal, तो अब मैं आपर, दिखो यहाँ पर जो prompt आ नहीं है, तो यह मैं bash run कर रहा हूँ, तो इसका bash version देख लेते हैं, अब देखिए यह इसका version का 5.0, तो यह vulnerable नहीं है, यह काफी नया bash का version है, तो इसमें issue नहीं होगा, तो UNIX, Linux में आजकल most of the systems में bash as a default shell use होता है, और आजकी date में कहा जाया, तो यह बहुत पुराना bug है, आ लेकिन demonstration purpose के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि difference क्या होता है, एक ऐसी machine भी है मेरे पास जो इससे vulnerable है, तो आप version चेक कर लें, उसके हिसाब से ही चेक होगा कि यह क्यों है ऐसा, आप अगर जानते हैं कुछ background के बारे में कि shell जो bash है basically, वो काम कैसे करता है, तो bash की बात करें, तो कुछ environment variables होते हैं bash में, environment variables का मतलब है कि, जैसे कि आप programming में क्या करते हो, अगर आप programming करते हो, तो कुछ variables बनाते हो, उसमें कुछ values store करते हो, like string store करोगे, आप number store करोगे, integer store करोगे, by default bash में भी environment variables होते है, कि आपने कुछ declare कर दिया variable x में कि Hello world, अब रबार hello world न लिखना प यहां भी बना सकते हैं, bash में भी कुछ बहुत सारे type के यहां पर environment variables होते हैं, यह basically आप अगर env command type करोगे, तो यहां पर आपको देख जाएंगे कितने सारे होते हैं, यह depend करता है कि आपने किस user से logging किया है, यह profiles होती है, bash, rc होता है, profile file होती है, बहुत सारे files होती है, जो run होती हैं, और उनके इसाब सरी environment variables set होते हैं, तो यहां पर देख सकते हो, आप default कुछ कुछ होते हैं, like home, आपकी home directory क्या है, आपका user name क्या है, कुछ terminal के भी होते हैं, यहां पर user होता है, user कौन सा है, जो आपने login किया है अभी, और path वगर variables तो होते ही है, तो यह सारे variables हैं, जिस प तो यह मेरा home path बता देगा, मेरी home directory कहा है, और ऐसे अगर मैं shell लिखूंगा, कि मेरा default shell कौन सा है, तो यह bash, bin bash यहां पर stored है, और ऐसे करके अगर मैं user लिखूंगा, कौन सा user है यहां पर, तो यह tech hacker बताएगा, जिससे मैं login किया हूँ भी, तो यह variables होते हैं, अब इन variables की जो variables को मैं as a string store कर रहा हूँ, अपने देखा होगा, across scripting में क्या होता है, कि जब भी input लिया जाता है, तो वहां पर हम लोग HTML tags देते हैं, जब वो output करता है, मलब जो भी browser में, जब वो output होता है, web server से, कभी कबार वो code run होता है, जो हमने डाला था, तो वो एक issue है, accessence के नाम से, अगर उसको आप sanitize कर दो, तो वो as a string ही interpret होगा, यहां पर भी कुछ ऐसा ही problem हुआ है, मलब bash के source code में उसने properly sanitize नहीं किया है, कि in moment variables में input में code है की नहीं, यह check करने के लिए, मलब input के बीच में कहीं भी code नहीं होना चाहिए, यह programming की best practice होती है, जब भी आप कुछ output कर रहे ह या user से input ले रहे हो, तो attacker controlled input में code input या inject नहीं होना चाहिए, यहां पर यह issue था, यह issue कैसे हुआ, अब अगर history में जाएंगे न, तो bash के version 1.03 से यह start हुआ था, GNU bash के 1.03 जब release हुआ था, तब से यह source code ऐसा ही बढ़ा है, तब से 2014 तक जब यह report हुआ, 2014 सब्टेंबर के around यह report हुआ था, bash के manager या जो भी उसको maintain करता था, उसको यह report हुआ था, तो अब सोच के देखो कि अब 2014 तक 25 साल, लगबग 25 साल तक यह issue था, और हमको पदा भी नहीं था, हमारी आँखो के नीचे था, हमको पदा भी नहीं था, तो 2014 के बाद भी काफी सारे ऐसे botnets बने, जो वा मैं बात करू, environment variables की, तो उसके बीचे एक और concept है, जैसे bash काम करता है, आप जब भी कोई shell script run करते हो, जैसे .sh नाम की कोई script आप बनाते हो, तो वो जो run होती है, वो अलग bash instance पर run होती है, bash के instances होते हैं, अब instances को आप child process बोल सकते हो, जैसे महा लेते हैं कि यहाँ पर मैंने फ c देना पड़ेगा command के लिए, तो यहाँ पर अब इसको quotes में लिख सकते हो, तो अब आपके पास यह output आया है, मैंने bin bash run किया, मैंने क्या कर सकता था, directly cad भी कर सकता था, यहाँ पर भी same output आता, लेकिन मैंने क्या किया, एक अलग bash program import किया, यहाँ पर bin bash नाम से, और उस program को ब bin bash का, तो यह instance होता है, वो उसका child process है, उसको आप एक sub shell बोल सकते हो, अगर आप यहाँ पर कोई program लिखोगे, bin के बाद, अगर कोई भी कुछ भी लिख सकते हो, यहाँ पर देखो कितने सारे program आप run कर सकते हो, यहाँ पर यह binaries है, अपना काम करती है, यहाँ पर यहाँ अगर मैं run करूँगा, तो यह एक child process में run होगा, मलब इसके लिए अलग से एक sub shell बनेगा, और उस sub shell में run होके, output से पर वापस आजाएगा, यहाँ पर इस current instance पे, लेकिन अब यहाँ पर एक concept होता है, कि जब भी आपको इस sub shell create करते हो, तो current bash instance के जो environment variables हैं, वो copy हो जाते हैं आपके sub shell में, मलब इस bash instance के जो भी मैंने env बनाए हुए हैं, तो यह सारे copy हो जाएंगे, जो मैं sub shell create करूँगा, उस sub shell में मैं कोई भी script, कोई भी binary, कोई भी process run कर रहा हूँगा, यह सारे उस पे copy हो जाएंगे, और जो copy होने का तरीका है, वही vulnerable है, मलब copy होने के time पे जो य आपे कि यह shell shock काम कैसे करता है, अभी मेरा current bash का version है, वो vulnerable नहीं है, आपको एक concept यहां पर पता है, नहीं पता है, तो मैं बता देता हूँ, कि आप खुद के environment variables भी set कर सकते हो, तो अगर आपको कोई environment variable बनाना है खुद का, तो आप env command से कर सकते हो, उसके बाद उस variable का नाम द रहेगा आपके current bash instance पे, एक और तरीका है, या तो आप export यूज कर सकते हो, export x equal to hello world, यह दोनों तरीके आप यूज कर सकते हो, यहां पे cache यह है कि जब मैं एक variable बना रहा हूँ, तो मैं current bash instance के लिए बना रहा हूँ, मुझे अगर इसका effect देखना है, तो एक नया sub shell बनाना ठीक है, चलो एक और कॉंसे आपको समझना पड़ेगा bash functions के बारे में, bash functions आप बना सकते हैं, जैसे आप कोई भी programming language में functions बनाते हैं, वैसे bash में भी functions होते हैं, तो मैंने शायद एक script बनाई थी यहां पे, cd अगर मैं करूंगा bash, तो मेरे पास functions की script है, cat करूंगा functions, तो यहा कि मैं बार बर उसको reference कर दूँगा अलग-अलग arguments के साथ, यहां पर मैंने इसको reference किया है, यह एक normal function है, bash में आप empty functions बना सकते हो, empty function बनाने के लिए आपको एक sequence देना पड़ता है, इस type का, जैसे एक add लिखूंगा, और यहां पर मैं लिखूंगा दो braces, जो दो parentheses, तो एक curly brace यहां पर आएगा, और उसके बाद आप कुछ भी यहां पर लिख दो, अगर आपको blank बनाना है, empty बनाना है, तो आपको यहां पर colon देना पड़ेगा, colon के बाद आएगा आपका semicolon, उसके बाद space देके, फिर curly brace खतम, यह आपका एक function syntax है, empty function का, इसमें colon का मतलब है return true, बस true दे दो, यह अगर आप नहीं करोगे ना, तो आपको एक syntax error मिलेगा, इसलिए यह किया हुआ है, आप इसको और छोटा कर सकते हो, ठीक है, और छोटा करके क्या होगा, कि आप इसका नाम हटा दो, यह भी काम करता है, यह एक nameless function है, anonymous function, तो अब मैं आपका declare करता हूँ environment variable, उस sequence के साथ, x कोई मैं rewrite कर दूँगा, यहाँ पर, x की value में लिखता हूँ, यहाँ पर y sequence, एक blank function, बीच में यह sequence, and that's it, उसके बाद मैं करूँगा, एक नया sub shell बनाऊँगा, यहाँ पर आप देखिए, सिर्फ इतने ही शब्दों में, सारा का सारा मेरा, जो पूरा function है, वो declare हो cache, इस sub shell में, यह x की value पास हो जाएगी, और वहाँ पर आप इसको access कर सकते हूँ, तो मैं minus c देता हूँ, यह test करने के लिए कि x से क्या pass हुआ है वहाँ पर, तो echo करूँगा, dollar x, यहाँ पर आपको single code देना है, ठीक है, कभी बार problem करता है यह, तो अब देखते कि x की value क्या जाती है, तो यहाँ पर देखी, यह पूरा as it is गया है, as a string गया है वहाँ पर, तो इसमें अगर आप कुछ लिखोगे, like इस function में कुछ लिखता हूँ, मैं जैसे echo, hello world, तो यहाँ पर आपने इसको echo किया है, तो echo ही होगा, मतलब यह string की तरह ही दिखाएगा, लेकिनी मैं आ hash बना मेरा, उस पर मैं यह type करूँगा, मेरा जो function है, x के नाम से type करूँगा, तो command not found आ रहा है, execute नहीं हो गई, क्योंकि यह वाला system vulnerable नहीं है, ठीक है, ubuntu मेरा, इसलिए यह execute नहीं हो रहा है, अगर यह vulnerable होता, तो यह x की जो value थी यहाँ पर echo, hello world, तो यह hello world echo कर देता, अब मैं अभी जा रहा हूँ, metasploitable में, जिसमें जो bash का version है, वो check कर लेते हैं, यह मेरी vulnerable machine है, जिसमें GNU bash का version है, 3.2, जो की attacks रहा है, तो अब यहाँ पर दिखते हैं, वही command type करके, थोड़ा छोटा है, प्लीज, bear करना, तो यहाँ पर env लिखते हैं, x equal to, same way दे रहा हूँ, echo करूँगा, hello world, और यह बंद, अब मैं bash का instance चालो करता हूँ, और यहाँ पर मैं सिर्फ x लिखता हूँ, कुछ नहीं, यह x as a function interpret हो चुका है, और hello world echo हो चुका है, तो यह function को run कर रहा है, यह जो आपने environment variable copy किया है, उसको parse करने के चकर में, इसने क्या किया है, वो execute कर दिय है, जो इसे as a string लेना था, तो यहाँ पर input और code के बीच में mismatch हो रहा है, misunderstanding हो रही है, यही issue है bash में, अब यहाँ पर अगर आप एक special sequence दोगे, जो मैंने यह दिया था न, एक blank function बनाओ, और उसके बाद अपना खुद का command दे दो, और वो run हो जाएगा, यही बस concept है यहाँ त कि वो command कैसे run होता है, तो मैं echo करता हूँ यहाँ पर, x equal to, वही चीज़ करूँगा यहाँ पर, तो मैं वही copy कर लेता हूँ, यहाँ पर नया instance है, तो नया बनाना पड़ेगा, तो x equal to blank instance, blank function, and then इसके बाद में क्या करूँगा, एक नया concept जोड़ूँगा, आपको पता होग अलग statement है, single line में, तो आपको उसे semicolon से separate करना पड़ेगा, तो यह function यहाँ पर complete हो चुका है, मैंने semicolon से इसे complete कर लिया, उसके बाद मैं नया command type करूँगा, तो इसके बाद नया command, नया statement expect करता है आपका interpreter, तो यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ, मैं echo vulnerable, यहाँ पर क्यू आपको बताता हूँ, और फिर एक bash लिखेंगे, नया instance का, चालू करेंगे, तो x की value में मैंने क्या लिया, एक blank function और एक नया statement, अलग statement लिख रहा हूँ, मैं vulnerable, अब vulnerable लिख रहा हूँ मैं, मैं bash में क्या करता हूँ, कुछ echo करता हूँ, echo test, echo test किया मैंने, echo test तो हो गई होगा run तो हो गई, क्योंकि वो उसको मैंने लिख दिया, c में के run हो जा, अब अगर यहाँ पर vulnerable भी echo होता है, तो उसका मतलब है कि यह issue है, क्यों, क्योंकि वो as a function interpret हो रहा है, और अगर वो ऐसा हुआ, तो vulnerable भी print करेगा, okay, sorry मैंने यहाँ पर गलत कर दिया, मैंने echo लिख दिया है तो echo नहीं था, यहाँ पर anv था, और यहाँ पर देखिए vulnerable print हो चुगा है, इसका मतलब यह की vulnerable है, यह क्यों है, यह मैं आपको यह हटा कर दिखाता हूँ, अगर मैं इसको हटा दूँ, यह function sequence को, तो यह सिर्फ test print करेगा, यह काम तभी करेगा, जब आप जो magic sequence है, वो डाल होगे तब, अगर वो आ गया, तो उसके बाद के जो commands है, trailing commands, trailing sequences, वो सारे वो pass करता है as a command, और उसे उस sub shell में run कर देगा, execute कर देगा, और वही चीज़ इस article में लिखी है, जो यहाँ पर मैंने आपको दिखाया था, यह क्या कर रहा है, अब आपको समझ में आपको बताया है, उसे आपको समझ में आया होगा, यह line, incorrectly executes trailing commands, जो function की sequence के बाद के commands है, function के sequence के बाद समी कॉलर डाल के आप जो भी उसे command दोगे, वो execute हो जाएगा remote system पे, when it imports a function definition, कहां से definition import किया उसने, मेरे bash से, यह tech hacker ubuntu से यहाँ पर, tech hacker ubuntu से इसने import किया था, यहां से import किया, function का definition, ज यहां पर से import करके उसने run कर दिया था, इस system में नहीं, उस system में, क्योंकि वो vulnerable है, अब यहां पर issue क्यों है, यह एक vulnerability क्यों है, यह बक्त है मैं समझ गया कि इस system पे है वो, तो यह मैं बाहर वाले के perspective से सोचू, attacker के perspective से, तो वो कैसे इसको exploit कर पाएगा, इस system में ही है, मतलब environment variables मेरे ही system से मेरे system पे जा रहे हैं, तो इसमे problem क्या है, कोई और इसे कैसे exploit कर सकता है, यहां पर होती exploitation की बात, आप सोच के देखो, एक concept है कि मैंने बताया है कि एक process से, दूसरे process में values पास हो रही हैं, एक bash के instance से, दूसरे bash के instance पे, तो ऐसा भी तो हो सकता है कि एक non-bash process स एक bash process पे यह transfer हो, environment variable, मलब import करने के time पे ऐसा हो रहा है, export करने के time पे तो कुछ भी कर सकते हो, अब export जो हो रहा है, वो बहुत सारे जगहों से हो सकता है, अब एक सोच करके देखो, एक service है, कोई भी एक service है, मैं use कर रहा हूँ as an interface, दो process के बीच में, अगर मैं कुछ चाहता हूँ की system shells run हो, उसका output मुझे मिले, अगर मैं एक website बना रहा हूँ, जो की current time display करता है system का, तो मैं time जो date command है, वो use कर सकता हूँ, या मैं कोई tool बना रहा हूँ Python में, या कोई GUI बना रहा हूँ मैं, तो उसमें के एक sub process module होता है, तो वो bash की service use करता है, मलब bash में कुछ command देख कि उसका output लेगा, तो मैं चेक कर रहा हूँ कि कोई file कितनी पुरानी है, तो उसका timestamp ले लूँगा मैं date command से, और चेक करूँगा अभी current timestamp से कितनी पुरानी है, तो delete करनी है, उसे अपके tools बना रहा हूँ मैं, तो bash की services बहुत सारे अलग-अलग programs use कर सकते हैं, इसको आप सो लेकिन वहाँ पर आप खुछ से code लिखते हो, खुछ से functionality लिखते हो, लेकिन एक और concept आता है, cgi का common gateway interface, उसके जो scripts होती है, आप उनको उनके लिए shell script बना करके रख लो, और उनमें जो input आ रहा है, cgi scripts में, उनका जो processing है, वो आप shell script से करवा सकते हो, shell scripts बनती है, उसके intern invoke करती हैं, और वही shell scripts एक sub shell में run होती है, तो Apache के process से, या कोई भी web server ले लो, Apache नहीं होगा, चलेगा, तो कोई भी तरीके का, यहाँ पे जो web server है, वो cgi service यूज़ कर रहा है, cgi compatibility यूज़ कर रहा है, कुछ content serve करने के लिए, तो cgi जो use हो रहा है, Apache के process से, वो आ रहा है पास हो रहा है हमाँ पे, Apache में भी कुछ environment variables होते हैं, आपने देखा होगा, उसकी configuration file होती है, http headers के form, http user agent, http accept header, इन सबके environment variables होते हैं, तो वही सारे variables as it is past हो जाते हैं, आपके sub shell में, तो आप सोच के देखो यहाँ पे, कि Apache में जो environment variables हैं, वो headers हैं, जो मैं control कर सकता हूँ, जो attacker hacker control कर सकता है, header में तो आप कुछ भी डाल सकते हो, आप बब स्वीट से intercept कर लो, header change कर दो, तो header में अगर मैं यही same sequence डालता हूँ, तो वो जा कि Apache के पहले variables में store होगा, और वो cgs scripts के through जाएगा sub shell में, और वो सारे variables वहाँ भी copy होंगे, जब copy हो रहे होंगे, जब pass हो रहे हो fixed command run कर सकते हो, login करने के बाद, और कुछ dlcp clients होते हैं, उस time पे भी यह होता है, तो कई तरीकों से हो सकता है, एक तरीका है जो हम लोग next video में देखेंगे, एक CTF solve करूँगा मैं इसी issues related, तो आपको clear हो जाएगा कि कैसे काम करता है, और overall picture मिल जाएगी, तो अब important समझ में आ जाए, तो सब systems को एक साथ patch करना, और उसके लिए एक plan बनाना, strategy बनाना, ताके downtime minimum हो, तो वो काफी lengthy काम होता है, काफी time consuming काम होता है, काफी systematic डंग से करना पड़ता है, लेकिन यह काफी पुराना बग गई है, तो अभी आपको बहुत ही rarely मिलेगा, यह नहीं मिलता है, आप गुगल डॉर्किंग से find कर सकते हो, शेल शॉक को, मैंने hint दे दिया है, cj वगरा, खर और वीडियो आगे आएंगी इसके उपर, तो मैं बोड रहा था आपको कि bash जहां पर होगा, जहां पर भी use हो रहा है, जरूरी नहीं है, बैश की सिर्फ Unix पर use हो रहा है, सिर्फ आप होता है, यह IoT devices पे, home routers पे भी run होता है, बैश तो यह काफे सारे devices पे vulnerable था, अभी mostly काफे systems patch हो चुके हैं, लेकिन 25 साल तक यह under the common eye था, और अभी कौन सा और बग है source code में हमको नहीं पता, source code जब देखा गया है उसका, तो वो 1.03 से 1989, 1989 से यह बग था वहां पर, और बस इस मैंने Ubuntu यहां पर डाला है, वो तो होता नहीं है, इस से vulnerable नहीं है, और अगर आप वही चीज़ लिखोगे, जो मैंने पहले लिखा था, जैसे की cat, etc password अगर आप लिखोगे यहां पे, तो यह run नहीं होगा bash पे, कुछ नहीं होगा यहां पे, तो यह vulnerable नहीं है, अगर यह same च exploit table है, और इतना जादा popular हुआ था, अगर यह नहीं होता, तो फिर कोई problem ही नहीं थी, देखो यहां पर ADC password दिख गया मुझे, segmentation fault हो रहा है, वो बात अलग है, लेगर ADC password दिख गया ना, तो attacker controlled input है यह, अब यहीं चीज़ें हैं, और बस मेरे गाल से जादा कुछ नहीं है, इसके अलावा, I hope आपको समझ में आया होगा, जो मैंने बताया, नहीं आया तो एक बार और देख लेने यार, क्योंकि थोड़ा सा technical है यहां पे, और जतना हो सके मैंने simple बाशा में बताया, जतना मैंने research किया, दो दिन तक, और यह सारे articles हैं, यह सारे resources मैंने refer किये थे, मैं computer file की तरफ से, इसको जरूर देखना, यह आपके लिए एक one shot revision हो सकता है, और यहां पर भी Tom Scott का भी एक explanation है, वो भी काफी बढ़ी है, उन दोनों को दिख लेना, आपको लगबख सब समझ में आ जाएगा English में, I hope आपको अच्छा लगाओगा यह वीडियो, technical videos लाने में मैं मैंने देर कर दी है, आपको ऐसे videos चाहिए, explanations या background details चोकि लोग नहीं बताते हैं, simple language में ही समझ में आती हैं, तो अब बताइए मुझे comment section में, मैं ज़रूर बनाऊंगा आगे चलके, और पस यही था इस video में, अगर आपको अच्छा लगा तो like कर दें यार, subscribe कर देना channel को का ऐसे videos के लिए, देखते रहिए, सिखते रहिए और, goodbye